दर्शकों को हसाने जितना ही मुश्किल डराना है। बहतर कॉंसेप्ट के साथ लोगों को बांधे रखना और हर सीन के साथ डर पैदा करना आसान नहीं है। हौरर के तड़के के साथ अमेजन प्राइम वीडियो पर वेब सीरीज़ इड विलेज इस हफ़ते रिलीज हुई है। इसके जरिये तमिल एक्टर आर्या ने ओटिटी की दुनिया में कदम रखा है। सिक्स एपिसोड वाली ये सीरी जे एक नया कॉंसेप्ट थ्रिल के साथ दर्शकों के सामने परोस्ती है। और डॉग हेक्टिक के साथ रोड ट्रिप पर निकलते हैं। रोड पर एक्सिडेंट होने के कारण एक लंबा जाम लग जाता है। इसके बाद हाईवे के लिए निकल पड़ते हैं। लेकिन सुनसान रास्ते से होते हुए परिवार कैटियाल गाव पहुंच जाता है। जिसे हांटेड विलिज कहा जाता है। गाड़ी पंचर होती है और परिवार भूतिया गाव में फंस जाता है। इसके बाद कई रोमांचक मोड लेते हुए कहानी आगे बढ़ती है। फिल्म की कहानी की शुरुआत बरसाती रात के साथ शुरू होती है। एक प्रेगनेंट महिला और उसके परिवार के साथ हादसा होता है। कैटियल गाम में परिवार के सदस्य बड़े भयानक तरीके से मरते हैं और यही फिल्म का सबसे इंप्रेसिंग सीन है जो रोंगटे खड़े कर देता है। पहले एपिसोड से कहानी का फ्लो बन जाता है और इसका कॉंसेप्ट काफी अच्छा है। शुरुआत में सीरीज डराने के साथ ही मिस्ट्री क्रियेट करती है। फिल्म के मेकप डिपार्टमेंट की यहां तारीफ करनी होगी जिन्होंने कलपना से परे काम किया है। परेशान करता है। जंगल में नियोन कलर प्लांट, जानवर और कुछ सेट मैच नहीं खाते। वहीं हॉरर का म्यूजिक थ्रिल पैदा करने के लिए सबसे मजबूत कड़ी है लेकिन यहां मेकर्स मात खा गए। आरिया के पास करने के लिए ज्यादा कुछ नहीं है। कहानी को बढ़ाने में उनका कंट्रिबूशन नजर नहीं आता। कलाकारों ने एक्टिंग सही की है लेकिन स्क्रिप्ट उन्हें ओवर ड्रामा करने पर मजबूर करती है। अच्छे कॉंसेप्ट के लिहाज सीरीज एक बार देखी जा सकती है।